तो दोस्तो नमस्कार स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में दोस्तो आज किस वीडियो में फिर से यहाँ पे इकलियान स्कुलर्शिप के बारे बात करने वाले हैं क्योंकि दोस्तो बहुत सरे ऐसे स्टुडेंट हैं जो पहले बार यहाँ पे इकलियान स्कुलर्शिप में apply कर रहे हैं दोस्तों उन लोगों को पता नहीं है कि भाई bank खाता में कौन सा bank खाता में scholarship का पैसा आएगा आखिर यहाँ पर क्योंकि online apply करने time तो कोई भी bank खाता नहीं लिया जा रहा है तो आपको पैसा किस टाइप से आपको मिलेगा कौन सा बाइंग खाता में जाएगा तो दोस्तों इस वीडियो में आपको complete जानकरी बताने वाला हूँ इसी के बारे अगर आपको भी पता नहीं है कि कौन सा बाइंग खाता में पैसा जाएगा तो डिटेल्स में इस वीडियो में बताने वाला हो तो वीडियो का घृतक बने रहना लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने सपहले एक छोटे से रिक्वेस्ट है अभी तक आपने इस यूटूब चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चानल को सब्सक क्या है आपको बतते हूं डिबीट मतंड़ डायरेक्ट भी मतलब बेने फिट यहां पर टी मतलब ट्रास्फपर याने करसा दोस्तों आपके आधार कड को ट्यांपे ओंतों सरे लोग करने लगेंगे कि भाई आधार कार्ट से तो पैसा निकलता है तो मेरा लिंक है तो दोस्तो यह dbt अलग होता है और आधार कार्ट से जो पैसा निकलता है वो अलग होता है तो चलिए समझाता हूँ कि इसमें आपको चेक कैसे करना है कि आपका लिंक है या तो नहीं कि दोस्तो तो सबसे पहले चेक करने के लिए आपको अपने मोबाइल के को रोम बर्जर ओपन करने है उसके ओद यहां पर दिश्टो सर्च ओला उप्सान पर आपको किलिक कर दना है इस वेपसाइट पर आजाना है आधार काड की ओफिसल वेपसाइट है यहीं से आप अपना आधार यहां पर खुलके आजाएगा इस टेप से आने के बाद यहां पर देख्षतो सबसे पहली यहां पर अपना आधार नंबर को डाल देना है उसको यहां पर जो भी कैप्चार कोड दिख रहा है उसी को यहां पर डालना है फिर सेंड ले आनी की लोगिन विथ OTP बटन पर किल करता हूँ यहाँ पर देखस तो OTP generated बोल रहा है OTP send हो गया है आपके आधार card register mobile number पे तो OTP आएगा तो उस OTP को यहाँ पर डाल देना है जैसे OTP भी आगया उस OTP को यहाँ पर भर देना है अब दोस्तों यहाँ पर देखस तो OTP भर दिया फिर login बटन पे क्लिक करता हूँ login बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आप आधार card की official portal पे login हो जाओगे इस टैप से इंटरफेस खुल जाएगा जैसे यहाँ पर देखस तो यहाँ पर दोस्तों आधार card की official portal है अब दोस्तों आपका आधार sitting bank खाता चेक करने के लिए यहाँ पर एक option आ जाता है देखस तो bank sitting status यहीं पर आपको क्लिक करना है bank sitting status बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके आधार card के साथ जो भी bank खाता link है वो यहाँ पर दिख जाएगा जैसे यहाँ पर देखस तो transfer होगा आएगा यानि कि आपका जो भी यहाँ पर show करेगा जो भी दिखाई देगा आपका link रहेगा वही bank खाता में आपका e-callion scholarship का भी पैसा आएगा और दोस्तों यहाँ पर आपका active रहना चाहिए जैसे बहुत सारे student है जिनके यहाँ पर नाम तो दिखा रहा है तो यहा पर active का दिया जाएगा और दोस्तों अगर आपका यहाँ पर कोई भी bank खाता link नहीं दिखाता है आपका bank का नाम नहीं दिखाता है तो दोस्तों आपको कैसे link करना है already मैं इस topic में वीडियो बना दिया हूँ तो उस वीडियो को देखिके आप दोस्तों link करा सकते हूँ उस वीडियो को किलिक करके आप देख सकते हूँ या तो वीडियो का description में दिया गया है उस वीडियो को कैसे link करना है डीविटी कैसे link करना है उसके बारे complete process आपको बताया हूँ तो दोस्तों इस वीडियो में यही चीज़ आपको जानकरी देना था कि इकल्यान इसकुरसिप का पैसा किस खाते हमाएगा वह आपको यहाँ पे complete बता दिया अगर मेरे द्वारा बताए गए थोड़ी सभी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like जरू करना और इसी टाइप से time to time update पाने के लिए इस YouTube चैनल को subscribe जरू करना ताकि दोस्तों आपको time to time update मिल जाएगा को कोई भी दिक्कत नहीं होगा इसलिए चैनल को subscribe जरू करना